यह T5 Android का रिस्टूरियो है और इसमें Apple CarPlay का फीचर सपोर्ट करता है बट यहां पर यह option आ नहीं रहा है यहां पर G-Link का option नहीं आ रहा है अब देख सकते हो इसकी application G-Link नहीं है यहां पर तो इसके लिए क्या करना है उपर से slide करना है देन यहां पर पासबर्ट देना 16176699 और कंफर्म कर देना है और यहां पर यह फीचर सेटिंग के अंदर यहां पर यह CarPlay का option जो है यह Un-tick है यहां पर टिक कर देना है तो यह टिक करने पर यह phone connected option अंटिक हो जाती है यदि आप इसको टिक करोगे phone connected को तो CarPlay का जो option है वो Un-tick हो जाएगी तो यहां पर हमको इसको CarPlay को टिक करना है Apple CarPlay के लिए Then Save कर देना है सेव करने के बाद ये प्लेयर री स्टार्ट होगी तो कुछ टाइम लगेगा री स्टार्ट होने में तब तक वेट करता हूँ ये प्लेयर री स्टार्ट हो चुकी है आप देख सकते हो प्लेयर राउन हो चुकी है अब ये एप्स में ओके किया और यहाँ पर आप सबसे लाश्ट में देख सकते हो जी लिंग का ओप्सन यहाँ पर आ चुका है तो आप कारपले के ओप्सन को यूज़ कर सकते हो इसमें झाल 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 झाल